दोस्तों Google Ads Google का एक ऐसा एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है जिसका आज की डेट में Amazon, Flipkart, Snapdeal, eBay जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज इसका इस्तेमाल करती है अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, अपनी सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए, अपने बिजनेस को ग्रो करके रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। इसके अलावा आज की डेट में ऐसे कई सारे हजारों लाखों लोग हैं जो Google Ads का इस्तेमाल करते हैं और Google Ads से घर पे बैठे-बैठे बहुत सारा पैसा कमाते हैं। अगर आप भी दोस्तों एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, जॉब पर्सन है, आप भी घर पे बैठे-बैठे रोजाना एक से दो घंटे काम करके Google Ads से हर महीने तीस से पैंतीस हजार रुपए कमाना चाहते हैं तो आज का ये वाला वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल, मैं हूं एक digital marketing expert, founder of Vox Media Solutions dot com and आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा कि आप घर पे बैठे-बैठे Google Ads का इस्तेमाल करके Google Ads से पैसे कैसे कमा सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज का ये वाला वीडियो मैं चार स्टेप में कंप्लीट करूंगा। सबसे पहले स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो तो Google Ads का जो अकाउंट है वो आप कैसे बना सकते हो। दूसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो तो ऐसे कौन से गोल्स हैं जिनको आप चूज कर सकते हैं और उन गोल्स की मदद से आप Google Ads से रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। और तीसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो तो Google Ads के जो कैंपेन्स है यानी कि जो एड्स वगैरह होते हैं उनको आप कैसे बना सकते हैं, आप ऑडियंस कैसे टारगेट कर सकते हैं, बिडिंग कैसे लगा सकते हैं, बजट कैसे डिसाइड कर सकते हैं और कंप्लीट आपको कैंपेन्स स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाऊंगा। और लास्ट स्टेप में दोस्तों मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आप Google Ads से हर महीने पैंतीस से चालीस हजार रुपए कमाना चाहते हैं तो ऐसे कौन से पांच बेस्ट तरीके हैं Google Ads से पैसे कमाने के जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और Google Ads से घर पे बैठे-बैठे हर महीने पैंतीस से पैंतालीस हजार रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। तो अगर आप भी दोस्तों सीखना चाहते हो और ये जानना चाहते हो कि Google Ads से रेवेन्यू यानी कि पैसा कैसे कमाया जाता है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और पहली बार अगर आप चैनल पे आए, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना ताकि इसी प्रकार के और वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें, आप देखते रहें, सीखते रहें और पैसे कमाते रहें। तो चलिए दोस्तों अब शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की।
तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैं अपने लैपटॉप पे इसे की स्क्रीन पे आ चुका हूं। और अगर आप दोस्तों Google Ads का इस्तेमाल करके पैसे कमाना चाहते हैं ना, तो ये वीडियो के अंदर मैं आपको चार स्टेप्स के अंदर Google Ads से पैसे कमाने का जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूं। एंड इस वीडियो के अंदर आपको Google Ads मैनेज करने का, उसको सीखने का जो पूरा तरीका है रेवेन्यू जनरेट करने का, वो आपको पता चलेगा। तो आप वीडियो को एंड तक देखना, because पिछले चार पांच साल से मैं Google Ads का इस्तेमाल कर रहा हूं एज ए डिजिटल मार्केटर, और आज मेरे को काफी एक्सपीरियंस है, नॉलेज है कि Google Ads से आप कैसे रेवेन्यू यानी कि पैसे कमा सकते हो। तो एंड तक वीडियो को जरूर देखना। आज आपको इस वीडियो के अंदर काफी कुछ सीखने को मिलेगा और ये जानने को मिलेगा कि गूगल का जो प्लेटफॉर्म है Google Ads एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म, वो कैसे आपको पैसे कमा के दे सकता है, ठीक है। और पांच तरीके भी बताऊंगा जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हो और रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो यूजिंग Google Ads, राइट। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको Google Ads से पैसे कमाने हैं तो सबसे पहला स्टेप होता है हमारा कि अगर आपको Google Ads से रेवेन्यू यानी कि पैसे कमाने हैं तो आपके पास इसका एक अकाउंट होना चाहिए, because without account आप इसको यूज भी नहीं कर सकते, और अगर आप यूज नहीं कर सकते हो तो आप रेवेन्यू नहीं जनरेट कर सकते, यानी कि आप पैसे नहीं कमा सकते हो। तो सबसे पहले स्टेप में हम इसका Google Ads का अकाउंट कैसे बनाया जाता है वही सीखेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपको गूगल पे जाना है और सिंपली आपको यहाँ पे टाइप करना है ads google और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। अगर आप ये प्रोसेस दोस्तों मोबाइल फोन में कर रहे हैं तो मोबाइल फोन में अगर आपको ये प्रोसेस करना है तो गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और Google Ads का एक ऑफिशियल एप्लीकेशन आता है उसको डाउनलोड कर लेना। उसके बाद ये जो प्रोसेस है वो आप मोबाइल फोन में भी कर सकते हो। मोबाइल फोन के अंदर भी Google Ads का जो कैंपेन है वो आप बना सकते हो, ठीक है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करके फिर ये प्रोसेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे एड्स आपके सामने आ चुका है ads dot google dot com। तो सिंपली दोस्तों आपको इस वाली ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस वेबसाइट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए आपको साइन इन का ऑप्शन दिखता है, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, एक आपको मेल आईडी डालनी पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे मेल आईडी डाल दी है। जिस जिस मेल आईडी का इस्तेमाल करके आपको अकाउंट बनाना है वही मेल आईडी आप, आपको डालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मैंने मेल आईडी डाला और मेरा जो अकाउंट है वो मैंने यहाँ पे बना लिया। अब यहाँ पे आपको सिंपली कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके पास सिंपली यहाँ पे दोबारा से कंटिन्यू बटन का ऑप्शन आएगा। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूं। अब जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं Google Ads के अंदर जो आपका जीमेल अकाउंट है जिसकी मदद से आप अपना अकाउंट बना रहे हैं Google Ads के अंदर, वो आपका लॉगिन हो गया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे देखिए न्यू Google Ads अकाउंट और यहाँ पे देखिए स्विच Google Ads अकाउंट का ऑप्शन आपके पास आ रहा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, न्यू Google Ads अकाउंट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, आपके सामने देखिए यहाँ पे Google Ads की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो रही है और अब आपके सामने वो प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा जिससे आप अपना Google Ads का अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले हम Google Ads का अकाउंट बना लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास ऑप्शन आ गया है create your first campaign in few simple steps. तो देखिए दोस्तों, जब भी आप कोई Google Ads का अकाउंट बनाते हैं नया, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आते हैं अकाउंट बनाने से पहले। पहला तो देखिए यहाँ पे आप कैंपेन बना सकते हो और कैंपेन बनाने के बाद आप अपना अकाउंट बना सकते हो। और दूसरा ऑप्शन आता है कि यहाँ पे देखिए आपको एक स्किप कैंपेन क्रिएशन ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दो और जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे डायरेक्ट आप अपना Google Ads का अकाउंट बना लोगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे बिलिंग कंट्री आ रहा है India, time zone, automatically currency set हो गया और अब मैं यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख, देख सकते हैं आपके पास दोस्तों आपका जो बिलिंग डिटेल्स है वो यहाँ पे कंफर्म करने का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आपके पास प्रमोशनल कोड का ऑप्शन भी आ गया है, अगर आप प्रमोशनल कोड यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों अकाउंट टाइप आ रहा है, इसमें ऑर्गेनाइजेशन की जगह आपको इंडिविजुअल चूज करना है और यहाँ पे आपके पास पेमेंट मेथड आ रहा है, तो पेमेंट मेथड में आप चाहें तो अभी के लिए मनी ट्रांसफर कर लीजिएगा। और मनी ट्रांसफर करने के बाद यहाँ पे आपको कोई भी जो आपका एड्रेस है वो एड्रेस आपको डालना पड़ेगा। तो जैसे मान, मान लीजिए मैंने यहाँ पे फेक एड्रेस डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे आपको वन थाउजेंड यूज करना है, एग्री करना है और सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों सबमिट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे नो कर दीजिएगा और दोबारा से सबमिट बटन पे क्लिक कर। जैसे दोस्तों आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे, अब आपके पास यहाँ पे देखिए आपका बिलिंग कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा, तो मैं इसको यहाँ से क्रॉस कर देता हूं और देखिए हमारा बिलिंग कंफर्म हो गया है। अब आ चुका है आपके पास congrats you are all done, explore your account के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, यहां पे आप देख सकते हैं आपका जो Google Ads अकाउंट है वो बनके रेडी हो चुका है। तो ये दोस्तों आपका सबसे पहला स्टेप है जो आपने कंप्लीट किया for make money from Google Ads. अब चलते हैं हम दोस्तों दूसरे स्टेप पे, और दूसरा स्टेप है हम वो सीखेंगे कि कौन-कौन से कैंपेन्स है जिनको हम Google Ads के अंदर बना सकते हैं, Google Ads को कैसे मैनेज कर सकते हैं। तीसरे स्टेप के अंदर हम सीखेंगे कि हम कैंपेन्स को बना कैसे सकते हैं, कौन-कौन सी बेसिक सेटिंग्स हैं, आप बिडिंग, बजट, कैंपेन्स के टारगेटिंग, कीवर्ड्स, टाइटल डिस्क्रिप्शन वो कैसे लगा सकते हैं अकॉर्डिंग टू बिजनेस, एंड जो आपके साथ क्लाइंट वर्क करेगा उसके कैसे आपको ऐड करनी है सारी डिटेल्स वगैरह, वो हम थर्ड स्टेप में सीखेंगे। And in last step we will know कि आपके पास कौन से फाइव ऑप्शंस हैं, वेज है, फाइव तरीके हैं जिनका इस्तेमाल करके आप पैसे कमा सकते हैं फ्रॉम Google Ads, राइट। तो देखिए यहां पे आपके पास जैसे ही Google Ads का अकाउंट बनता है, अब आपके पास नेक्स्ट स्टेप आता है, if you want to earn money from Google Ads then आपको मैनेजमेंट सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैनेजमेंट कैसे होता है देखिए Google Ads का। देखिए सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं Google Ads के दो मेन्यूज आते हैं, इसको बोलते हैं हेडर मेन्यू, इसको बोलते हैं साइड मेन्यू। तो हेडर मेन्यू के अंदर आपको सर्च ऑप्शन आता है, सर्च के अंदर वो ऑप्शन आता है जैसे मान लो आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपका जो भी कैंपेन आप बनाओगे, एड्स जिसको बोलते हैं वो बनाओगे, तो यहां से आप उसको डायरेक्टली सर्च कर सकते हो।
दूसरा आता है आपके पास अपीयरेंस का, तो इसमें अभी आपके लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें नहीं है। यहाँ पे एक रिफ्रेश आता है और यहाँ पे जो भी आपके नोटिफिकेशन है वो आते हैं। और यहाँ पे आता है आपका हेल्प, जिसमें आप Google Ads से रिलेटेड कोई भी आपको हेल्प चाहिए तो वो आप यहाँ पे चार्ट करके ले सकते हैं, राइट। उसके बाद आपके पास आता है यहाँ पे साइड ऑप्शन। साइड ऑप्शन में देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो आता है क्रिएट ऑप्शन। क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करके आप एक नए कैंपेन को बना सकते हैं। अब कौन-कौन से कैंपेन होते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे मान लो इसके ऊपर हमने क्लिक किया और जैसे दोस्तों हम इस पे क्लिक करेंगे, हाँ हमारे सामने जितने भी प्रकार के कैंपेन्स होते हैं, जितने भी प्रकार के गोल्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो आते हैं। तो मान लो फर्स्ट होता है सेल्स वाला। सेल्स का मतलब होता है कि हम सेल्स वाला कैंपेन क्रिएट करके हम किसी भी ई कॉमर्स बिजनेस की या कोई भी ऐसा फिजिकल प्रोडक्ट है, डिजिटल प्रोडक्ट है, उसके हम सेल लेके आ सकते हैं। तो अगर आपके पास ऐसा कोई क्लाइंट है जिसको सेल्स कैंपेन की रिक्वायरमेंट है, then आपको ये वाला कैंपेन चलाना पड़ेगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके पास लीड्स वाला। अगर आपके पास ऐसा कोई बिजनेस है, ऐसा कोई क्लाइंट है जिसको लीड्स की रिक्वायरमेंट है, then ये कैंपेन को हम चलाते हैं। थर्ड आता है वेबसाइट ट्रैफिक वाला। आपके पास ऐसा कोई लैंडिंग पेज है जहां पे आपको ट्रैफिक जनरेट करना है, तो आप यहां पे वेबसाइट ट्रैफिक यूज कर सकते हो। तो इसके बाद आता है फोर्थ ऑप्शन, ये है आपका ऐप प्रमोशन। मान लो आपके पास कोई एप्लीकेशन है, क्लाइंट के पास कोई एप्लीकेशन है, then आपको ऐप प्रमोशन वाला यूज करना है। और इसके बाद आता है अवेयरनेस का। तो अवेयरनेस का मतलब जागरूकता होता है, आप ये समझ सकते हो। जैसे अभी आपको पता है कि जो पॉलिटिकल कैंपेन चल रहे हैं इन इलेक्शन ऑफ 2024, तो आप यहाँ पे अवेयरनेस यानी जागरूकता फैलाने के लिए कैंपेन्स कर सकते हैं। कोई कार लॉन्च होती है तो उसके लिए अवेयरनेस का यूज किया जाता है। उसके बाद local store and visit promotion, जैसे मान लो आपका कोई फिजिकल लोकल स्टोर है और आपने उसको गूगल मैप पे लिस्ट कर रखा है, वहां पे आपको क्लाइंट वगैरह जनरेट करने हैं, आपको सेल बढ़ानी है या फिर ऑफर वगैरह दे रहे हैं, तो आप यहाँ पे ये कैंपेन चला सकते हो। एंड आपका कोई ऐसा बिजनेस है जिसमें आपको कोई गोल वोल की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो आप यहाँ पे आपके पास ये भी एक कैंपेन आता है, ठीक है। तो ये सारे प्रकार के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिनको आप यूज करके कैंपेन्स को बना सकते हो। उसके बाद आपके पास ऑप्शन होता है यहाँ पे कैंपेन्स का। जो भी आप कैंपेन्स बना रहे हो उन कैंपेन्स को यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो। इसके अलावा आपके जो एड ग्रुप्स होते हैं, जो एड्स होते हैं, उनको भी आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो। और फाइनली दोस्तों आपके पास आता है यहाँ पे गोल्स का। तो गोल्स का भी आप चाहें तो यूज कर सकते हैं, जिसमें आपके पास कन्वर्जन गोल्स वगैरह होते हैं, कन्वर्जन ट्रैकिंग वगैरह लगाते हैं ना आप। जैसे मान लो आपके पास कोई ई कॉमर्स बिजनेस है तो यहाँ पे आपको गोल्स वाले आ, जो फीचर है या फिर जो टूल्स है उनकी रिक्वायरमेंट होती है। अगला आता है दोस्तों टूल्स। इसमें कई प्रकार के टूल्स होते हैं जिससे आपको कोई प्लानिंग करनी है कैंपेन्स की तो उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। आपके पास लाइब्रेरी होती है, इसके अलावा डेटा मैनेजर है आपके पास, यहाँ पे बल्क ऑप्शन भी है, बजट एंड बिडिंग डिसाइड करने का एक आपको टूल दिया गया है। और इसके बाद फाइनली आपके पास आता है बिलिंग ऑप्शन, ठीक है। तो बिलिंग वाले के अंदर आप जाके अपनी बिलिंग को मैनेज कर सकते हो, जो भी आप पैसा वगैरह डाल रहे हो, फंड ऐड कर रहे हो, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड लगा रहे हो, वो सारे ऑप्शंस आपको कहां मिलेंगे, इन बिलिंग ऑप्शन, राइट।
तो I think आपके सामने थोड़ी पिक्चर क्लियर हुई होगी कि कैसे Google Ads को मैनेज किया जाता है, राइट। अगर आप इसको और कंप्लीटली सीखना चाहते हैं विथ एडवांस ऑप्शन, then हमारा कोर्स भी हमने लॉन्च कर रखा है। अब कई सारे लोग बोलेंगे कि प्रमोशन कर रहा है कोर्स का, तो देखिए प्रमोशन जरूरी है because आपको बताया है कि कहीं पे भी अगर आप यूट्यूब में देखेंगे तो फ्री वाले जो कोर्सेस है ना उसमें कहीं ना कहीं कुछ इंफॉर्मेशन हिडन रहती है। अगर आप इस वीडियो के अंदर भी देखोगे तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको पूरा Google Ads नहीं सिखा सकता, ये सबसे बड़ा फैक्ट है। तो अगर आप इसको पूरा सीखना चाहते हो ना तो बहुत बड़ा कोर्स आता है, 15 से 20 घंटे का कोर्स हमने बनाया है, अप्रॉक्स 7 टू 8 डेज लगे हैं हमें कोर्स बनाने में। तो उस कोर्स को आप परचेज कर सकते हो एंड कंप्लीटली सीख सकते हो Google Ads को कि इसको भैया मैनेज कैसे किया जाता है, इससे पैसे कैसे कमाया जाता है, क्लाइंट्स के साथ कैसे वर्क करना है, ऑल थिंग्स हमने आपको इन कोर्स बताई है, ठीक है। If you want, uh, if you want to buy then interested peoples, uh, buy कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ऑलमोस्ट 2 स्टेप्स कंप्लीट हो चुके हैं, अब चलते हैं हमारे थर्ड स्टेप है। If you want to make money using Google Ads then campaigns भी आपको बनाने आने चाहिए, because अगर आप खुद अपना पैसा कमा रहे हैं, खुद का बिजनेस स्टार्ट करके पैसा कमा रहे हैं एंड आप क्लाइंट्स के साथ पैसा कमा रहे हैं, तो उस केस में आपको कैंपेन्स बनाने आने चाहिए, because campaign is most important in Google Ads, right. तो कैंपेन्स कैसे बनते हैं, देखिए सबसे पहले आपको यहां पे क्रिएट बटन पे क्लिक करना होता है और यहां पे न्यू कैंपेन का ऑप्शन आता है, तो उस पर क्लिक करेंगे आप। अब आपके पास आते हैं ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स या फिर आप इनको बोल सकते हैं गोल। अब देखिए इसमें होता क्या है, जब भी आप किसी कैंपेन को बनाते हैं इन Google Ads तो आपके पास एक ऑब्जेक्टिव या एक गोल होना चाहिए कि आप क्या अचीव करना चाहते हैं Google Ads की मदद से, आप क्या जनरेट करना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, लाइक आपके पास फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है सेल्स। सेल्स का मतलब होता है कि आपके पास कोई डिजिटल या फिजिकल प्रोडक्ट है या आपके पास कोई ई कॉमर्स बिजनेस है, उसके ऊपर आप सेल्स जनरेट करना चाहते हो, एप्लीकेशन के ऊपर जनरेट करना चाहते हो, वेबसाइट के ऊपर जनरेट करना चाहते हो, देन सेल्स कैंपेन यूज कर सकते हो आप, राइट। अगला ऑप्शन आता है लीड। आपके पास कोई ऐसा बिजनेस है जिसमें आपको कस्टमर्स की लीड्स की जनरेट होती है, लाइक आपके पास कोई कॉलेज है, कोई स्कूल है, या फिर कोई ऐसा सॉफ्टवेयर आप बेच रहे हैं जिसमें आपको लीड्स जनरेट करनी है क्लाइंट्स की या बिजनेस की, तो आप यहाँ पे लीड वाला कैंपेन रन कर सकते हो। अगला ऑप्शन आता है वेबसाइट ट्रैफिक वाला, जिसके अंदर आपके पास कोई लैंडिंग पेज है, कोई वेबसाइट है, कोई ब्लॉग है, वहां पे आपको ट्रैफिक जनरेट करना है, तो ये ऑप्शन चूज कर सकते हो, ठीक है। इसी प्रकार से ऐप है आपके पास तो ऐप प्रमोशन वाला कर सकते हो, आपको जागरूकता फैलानी है तो अवेयरनेस वाला, और कोई ऐसा कैंपेन है जिसमें आपको कोई गोल ही चूज नहीं करना तो ये वाला भी चूज कर सकते हो।
अब यहाँ पे हम शुरुआत से सीखेंगे। देखिए, आप जब भी खाना खाते हैं ना तो आपको थोड़ा-थोड़ा खाना चाहिए। एक साथ ही अगर आप एक रोटी डाल लेंगे अंदर तो हो सकता है कि आपको कुछ नुकसान हो जाए। तो हम यहाँ पे बेसिक से स्टार्ट करेंगे। एंड मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, आप जब भी कैंपेन बनाते हैं ना Google Ads के अंदर, ऑलमोस्ट 70 या 75% कैंपेन सेम प्रकार का होता है। कुछ चीजें डिफरेंट होती है और वो चीजें आप सीख सकते हो अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो, ठीक है। तो एक कैंपेन मैं आपको बनाना दिखा देता हूं और उस कैंपेन की मदद से आप पैसे कमा सकते हो। तो हमने चूज किया वेबसाइट ट्रैफिक। वेबसाइट ट्रैफिक दोस्तों जैसे आप चूज करोगे, अब यहां पे देखिए आपके पास आता है टाई अप्स। जब भी आप वेबसाइट ट्रैफिक वाला कैंपेन चला रहे हैं, वेबसाइट ट्रैफिक कैंपेन क्या होता है, देखिए जब भी आप मान लो अमेज़न यहाँ पे गूगल में जाते हैं और जैसे मान लो आप टाइप करोगे अमेज़न, अब अमेज़न टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पे अमेज़न के पास ऊपर आपको स्पॉन्सर दिख रहा होगा। अब ये स्पॉन्सर भैया Google Ads की मदद से ही आ रहा है। जब मैंने यहाँ पे कीवर्ड डाला अमेज़न, तो यहाँ पे देखिए जो सर्च वाला जो ऑप्शन है ना, जहां पे मैंने सर्च किया उसके नीचे आपको यहाँ पे अमेज़न का एड्स दिख रहा है। तो अमेज़न, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, ईबे जैसी बड़ी-बड़ी कंपनीज भी Google Ads का इस्तेमाल करती है for make money, for sale their product, ठीक है। तो यहां पे ये वाला कैंपेन चल रहा है ट्रैफिक सर्च, ठीक है। ट्रैफिक सर्च के अलावा दूसरा कैंपेन भी हो सकता है सेल्स वाला और सर्च वाला। इसके अलावा एंगेजमेंट एंड सर्च, कोई, कोई भी प्रकार हो सकता है, बट हो सकता है कि ट्रैफिक प्लस सर्च भी चल रहा हो, ठीक है। तो जैसे मान लो आपको ट्रैफिक जनरेट करना है आपकी वेबसाइट पे और आप यहां पे सर्च वाला चूज कर सकते हो। उसके बाद यहां पे आपको नीचे ऑप्शन आएगा वेबसाइट का। तो जैसे मान लो यहां पे वेबसाइट आपको डालनी है W W dot Vox Media Solutions dot com, right. मेरी वेबसाइट है, मेरी कंपनी की वेबसाइट है, इसको मैंने कॉपी किया एंड यहां पे देखिए आपको पेज व्यू का ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। तो पेज व्यू मैंने डाला एंड उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, simply agree and continue button पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे आपका जो पहला बेसिक इंफॉर्मेशन है या बेसिक सेटिंग है वो कंप्लीट हो गया। अब आपके पास आता है यहाँ पे बिडिंग का मतलब। बिडिंग का मतलब होता है कि एक क्लिक पे आप कितना पैसा देना चाहते हैं। तो जब भी आपका क्लाइंट या कस्टमर आप ले रहे हो तो उसको बताना कि भैया एक क्लिक का इतना चार्ज कटेगा। और बिडिंग सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है इन Google Ads, आप माइंड में बिठा लीजिएगा। आप यहां पे जैसे मान लो कन्वर्जन चूज करना है, आपके पास क्लिक का ऑप्शन भी आता है, आप चाहो तो क्लिक भी यूज कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे चूज करूंगा कन्वर्जन और यहाँ पे सेट करूंगा जैसे मान लो एक कन्वर्जन का या एक क्लिक का मैं पंद्रह रुपए मैक्सिमम दे सकता हूं, उससे ज्यादा नहीं दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है कस्टमर एक्विजिशन। आप यहाँ पे कर पर न्यू कस्टमर भी एक बिडिंग लगा सकते हो अगर आप चाहो तो। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे लगा रहा हूं और अगर आप चाहो तो इसको लगा सकते हो, बट अभी हमारे पास एक्टिव मेंबर्स नहीं है एटलीस्ट वन थाउजेंड, तो हमारा न्यू कैंपेन है तो हम इसको छोड़ देते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे कैंपेन सेटिंग्स आ रही है, तो कैंपेन सेटिंग्स में देखिए आपको नेटवर्क का ऑप्शन मिलता है। सबसे पहले नेटवर्क का मतलब होता है कि आप अपना कैंपेन कहां दिखाना चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अमेजन सर्च किया तो अमेजन सर्च करते ही मेरे पास नीचे ऐड आ गया उसका। उसी प्रकार से यहाँ पे नेटवर्क का ऑप्शन आता है कि आप गूगल पे जब अपना कैंपेन चलाते हैं तो आप अपना कैंपेन कहां कहां दिखाना चाहते हैं। लाइक यहाँ पे डिस्प्ले में भी दिखाना चाहते हो, नहीं मैं नहीं दिखाना चाहता। गूगल पार्टनर्स में भी दिखाना चाहते हो, नहीं मैं नहीं दिखाना चाहता, तो यहाँ से मैंने हटा लिया। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है लोकेशन का। देखिए लोकेशन में आपका जहां पे बिजनेस चल रहा है या फिर अपने क्लाइंट का जहां पे बिजनेस चल रहा है उसकी लोकेशन आपको यहाँ पे चूज करनी है। अगला ऑप्शन आता है आपके पास लैंग्वेज का। तो जो भी आपका बिजनेस है, जो भी आपका प्रोडक्ट है, उसके लिए कौन सी लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट है। मान लो मेरे ऑडियंस जो है वो हिंदी है तो मैं यहाँ पे हिंदी चूज करूंगा, और मेरे कस्टमर्स जो है वो इंग्लिश वाले, तो मैं इंग्लिश चूज करूंगा। तो आपके कस्टमर अगर इंग्लिश वाले हैं, हिंदी वाले हैं, आपका बिजनेस इंग्लिश या हिंदी वालों के लिए है तो आप इनको चूज कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन दोस्तों आपके पास आता है यहाँ पे कस्टमर सेगमेंट या सॉरी ऑडियंस सेगमेंट। अगर आपके पास कोई ऐसा बिजनेस है जिसमें आप एक ऑडियंस को चूज करना चाहते हो तो यहाँ पे ऑडियंस सेगमेंट का ऑप्शन भी आता है। अगर आप चाहो तो यूज कर सकते हो, अदरवाइज आप, आप चाहो तो कीवर्ड्स के ऊपर भी अपने बिजनेस को टारगेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कीवर्ड्स के ऊपर ही टारगेट करूंगा। उसके बाद दोस्तों ब्रॉड मैच ये वगैरह वगैरह जो भी आएंगे उनको मैं छोड़ देता हूं। एंड मोर सेटिंग्स में देखिए आपके पास एड रोटेशन तो ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा, स्टार्टिंग और एंड डेट हम चूज नहीं करेंगे। और उसके बाद दोस्तों सिंपली नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे अब आपके पास आ रहा है दोस्तों कीवर्ड्स वाला और एड वाला ऑप्शन। तो हम यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्रिएट my self के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट my self पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए दोबारा से क्रिएट my self button पे क्लिक करके यहाँ से इसको क्रॉस कर दिया। अब यहाँ पे दोस्तों आपको कीवर्ड्स और ऐड बनाने का ऑप्शन आ रहा है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है जब भी आप किसी क्लाइंट का एड कैंपेन बना रहे हैं या फिर आप उसका बिजनेस प्रमोट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको ये सारी चीजें आनी चाहिए, राइट। तो मैं यहाँ पे देखिए जो कीवर्ड्स वगैरह है वो डाल देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों जो भी आपकी वेबसाइट होती है, लिंक होता है, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे कीवर्ड्स ऑटोमेटिकली मिल रहे हैं। अगर आपको कुछ अप, अपनी तरफ से भी कोई कीवर्ड ऐड करना है देन आप उनको यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है दोस्तों आपके पास एड्स का। देखिए आप यहाँ पे अपने बिजनेस के अनुसार एक ऐड बना सकते हो और Google Ads के अंदर उस एड कैंपेन को रन करके पैसे भी कमा सकते हो, ठीक है। आप देखिए दोस्तों यहां तक हमारे चार step almost three steps almost complete हो चुके हैं। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है और वो है आप जब यहां पे कैंपेन बना रहे हो ना, तो उस कैंपेन का मकसद होता है अपने बिजनेस को या तो आप ग्रो कर रहे हो, अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे हो, या फिर आप पैसा कमा रहे हो। यही आपके मेन गोल्स होते हैं। तो इस कैंपेन को बनाने से पहले या इस एड को बनाने से पहले मैं आपको वो पांच तरीके बताना चाहता हूं जिनको आप इस्तेमाल करोगे गूगल एड से पैसे कमाने के लिए। देखिए, सबसे पहला और सबसे बेस्ट तरीका है for make money from Google ads, और वो है दोस्तों आपके पास सेल्स बिजनेस या फिर एक ई कॉमर्स बिजनेस। देखिए, आपके पास Google Ads का एक सेल्स कैंपेन आया था फर्स्ट के अंदर। उस सेल्स के कैंपेन की मदद से आप एक ऐसे बिजनेस को जनरेट कर सकते हो जिसके ऊपर आप अपने physical product like mobile phone या और कोई प्रोडक्ट उनको बेच सकते हो उस कैंपेन की मदद से, और आप पैसे कमा सकते हो घर पे बैठे बैठे। या इसके अलावा दूसरा एक और ऑप्शन है, अगर आप अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट नहीं करना चाहते और आप अपना पैसा खर्च नहीं करना चाहते और फिर भी पैसा कमाना चाहते हो Google Ads का इस्तेमाल करके, तो आप सेल्स कैंपेन बनाना सीख लो और उसके बाद आप क्लाइंट्स जनरेट करो। मतलब अलग-अलग जो क्लाइंट्स होते हैं जिनके पास बिजनेस वेबसाइट्स होती हैं, उन वेबसाइट्स के ऊपर आप सेल्स कैंपेन चलाओ, वो क्लाइंट आपको पैसा देंगे घर पे बैठे बैठे। ठीक है, तो पहला तरीका क्या है, आपको सेल्स कैंपेन सीखना है और एक ई कॉमर्स बिजनेस के ऊपर फोकस करना है। नहीं आपके पास पैसा ई कॉमर्स में लगाने का, देन आप ई कॉमर्स क्लाइंट्स को पकड़ो। दूसरा दोस्तों कैंपेन आपने यहां पे देखा था, दूसरा कैंपेन था लीड जनरेशन। देखिए, लीड जनरेशन वाला भी एक ऐसा कैंपेन है जिसका आज की डेट में बड़ी-बड़ी कंपनीज इस्तेमाल करती है। मैं आपको एक ऐसा एग्जांपल देता हूं जिससे आपको यकीन हो जाएगा। देखिए, आपके आसपास में आपको पता है ऐसे कॉलेजेस होंगे जिन कॉलेजेस को एडमिशन की रिक्वायरमेंट होती है और एडमिशंस के लिए वो क्या करते हैं, लीड्स को जनरेट करते हैं। या फिर ऐसे कई सारे स्कूल्स होंगे जिनको भी सेम बिजनेस के रिक्वायरमेंट होती है लीड्स जनरेट करने की। तो अगर आपके पास कोई ऐसी वेबसाइट है जिसमें आप स्कूल्स और कॉलेजेस के लिए लीड्स जनरेट कर सकते हो, तो आप लीड्स कैंपेन का इस्तेमाल करो और आप अपनी वेबसाइट के अंदर अलग-अलग स्टूडेंट्स के पेरेंट्स का लीड्स का डेटा कलेक्ट करके आप उस डेटा को क्लाइंट के को बेच सकते हो। लाइक आप स्कूल्स और कॉलेजेस को बेच सकते हो। आपने सुना होगा शिक्षा डॉट कॉम के बारे में या जस्ट डायल डॉट कॉम के बारे में। सेम वो वेबसाइट या वो कंपनीज ऐसा ही बिजनेस करती है, तो आप भी उस बिजनेस के ऊपर एक अपना लैंडिंग पेज बना के भी ये सेम चीज कर सकते हो। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते और फिर भी आप Google Ads से पैसे कमाना चाहते हो, तो भैया आप क्या करो, आपके आसपास के लोकेशन में जो कॉलेज और जो स्कूल्स है ना, वहां पे जाओ, उनसे बात करो कि मैं आपको हर महीने एक कैंपेन चला के दूंगा, आपके लिए नए जो बच्चे हैं ना उनके एडमिशन दिलवाऊंगा आपको इंटरनेट के थ्रू, और उसके लिए आप उनको एक फिक्स मंथली फीस चार्ज कर सकते हैं और वो आपको देने के लिए राजी हो जाएंगे।
तो दो तरीके आपने जान लिए। तीसरा कौन सा तरीका? तीसरा तरीका है दोस्तों आपके पास ट्रैफिक कैंपेन। देखिए ट्रैफिक कैंपेन भी आज की डेट में बहुत सारी कंपनीज इस्तेमाल करती है। आपके पास मान लो कोई एक ऐसा लैंडिंग पेज है जिस लैंडिंग पेज के थ्रू आप कोई डिजिटल प्रोडक्ट बेच रहे हैं, या फिर दोस्तों ऐसा कोई लैंडिंग पेज है जो मोनेटाइज है और उस मोनेटाइज पेज पे आप रेवेन्यू जनरेट करना चाहते हैं, तो आप वेबसाइट ट्रैफिक वाला जो कैंपेन है उसका इस्तेमाल कर सकते हो और उस कैंपेन की मदद से आप किसी भी लैंडिंग पेज पे आप ट्रैफिक जनरेट कर सकते हो और आप उसके रेवेन्यू को इंक्रीज कर सकते हो। या फिर आपके पास कोई डिजिटल प्रोडक्ट है तो उस डिजिटल प्रोडक्ट को भी आप वेबसाइट ट्रैफिक कैंपेन की मदद से बेच सकते हैं। अगला है दोस्तों आपके पास ऐप प्रमोशन। देखिए अगर आप इन तीन तरीकों से भी पैसे नहीं कमाना चाहते और आपके पास एक ऐसा तरीका है जिसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे मान लो आपके पास कोई मोबाइल एप्लीकेशन है और उस मोबाइल एप्लीकेशन से पैसे कमाना चाहते हो, तो आप मोबाइल एप्लीकेशन बनाओ अपना खुद का एक ऐसे नीश पे, एक ऐसी कैटेगरी पे जिस कैटेगरी का बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। लाइक आज की डेट में एक्सरसाइज, योगा ऐसे एप्लीकेशंस हैं या गेमिंग एक ऐसी कैटेगरी है जिसका एप्लीकेशन अगर आपने एक बार बना के गूगल प्ले पर, गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड कर दिया और वो डाउनलोड हुआ तो वहां से आपको बहुत पैसा मिलेगा एड मॉब की तरफ से, ठीक है। तो आप अपना एप्लीकेशन बना के Google Ads से प्रमोट करके उससे भी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। अब कई सारे ज्ञानी लोग बोलेंगे हमारे पास तो इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा ही नहीं है, तो भैया आप क्या करो, आप जो एप्लीकेशन है ना गूगल प्ले स्टोर पे उनको कहीं ना कहीं कांटेक्ट करो जिन पे कम इंस्टॉल्स हैं, और आप उनको कांटेक्ट करके बोलो कि मैं आपके एप्लीकेशन को प्रमोट करूंगा, मेरे को महीने का इतना पैसा चाहिए, वो आपको देंगे। आपको एक दो मीटिंग्स अगर सक्सेस नहीं होती तो निराश नहीं होना है, और मीटिंग्स करनी है नए नए क्लाइंट्स के साथ, कोई ना कोई तो एग्री हो ही जाएगा, और अगर कोई एग्री हो गया तो फिर आपको महीने का पैसा भी मिलने लग जाएगा। तो चार तरीके आपने जान लिए कि कौन से चार तरीके थे Google Ads से पैसे कमाने के लिए। इसके अलावा मैं आपको एक चीज बोलूंगा कि Google Ads दुनिया का सबसे बड़ा एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है। इससे पैसे कमाने के हजारों तरीके हैं, क्योंकि आपने सुना होगा कि वर्ल्ड वाइड हजारों लाखों कंपनीज हैं जो आज प्रोडक्ट सर्विसेज बेच रही है और वो पैसा कमा रही है। उसमें से जितनी भी कंपनीज ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का इस्तेमाल करती है Google Ads पे, गूगल पे, तो वो Google Ads का इस्तेमाल करती है। तो आप ये समझ लो कि जितनी कंपनीज, जितने बिजनेस आइडियाज, उतने ही प्रकार के पैसे कमाने के तरीके Google Ads से। तो सीखना तो जरूरी है ना, अगर सीखोगे तो कमाओगे, नहीं सीखोगे तो फिर फोकट में घर पे बैठे रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चार तरीके जान लिए, अब मैं आपको बताऊंगा एक और तरीका, लेकिन उससे पहले हम कैंपेन बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए मान लीजिए दोस्तों मेरे पास यहाँ पे मेरी वॉक्स मीडिया सोल्यूशन है, एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है।
अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा दोस्तों, मेरा जो अकाउंट है ना, सॉरी कैंपेन है ना, वो उसी के अकॉर्डिंग बनाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए आजकल क्या करता है Google Ads आपके सामने कुछ कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे देखिए बेस्ट रिकमेंडेशन भी करता है। जैसे मान लो डिजिटल मार्केटिंग कंपनी, यहाँ पे मैं हेडलाइन टू में डाल दूंगा digital marketing company, digital marketing agency, ठीक है, या फिर दोस्तों बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग कंपनी मैं यहाँ पे चूज कर सकता हूँ, बेस्ट डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, ठीक है, आप चाहो तो ये डाल सकते हो digital marketing agency in Jaipur Rajasthan, ठीक है, इस तरीके से आप चूज कर सकते हो हेडलाइन टू में। एंड यहाँ पे हेडलाइन थ्री में आप डाल सकते हो और कुछ, लाइक यहाँ पे योर बिजनेस ग्रोथ पार्टनर, ठीक है, इस तरीके से आप डाल सकते हो। और यहाँ पे आपके पास नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद डिस्क्रिप्शन आ रहा है, तो डाल दोगे best, sorry Vox Media Solution is best digital marketing company in India. जो हमारी वेबसाइट में लिखा हुआ है वो कहीं ना ऑटोमेटिकली यहाँ पे रिकमेंडेड हो रहा है। उसके बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आ रहा है pocket friendly plans make it easy for you to have quality digital marketing services, यहाँ पे मैंने इसको चूज कर लिया। तो इस तरीके से आप अपना एक पूरा प्रॉपर एड बनाओगे ऑन Google Ads. और यहाँ पे देखिए आपका जो एस्टिमेटेड है वो भी आपको दिख रहा होगा। वीकली कन्वर्जन आपका 2.7 के आएगा, एवरेज कॉस्ट जो आएगी आपके पास वो आएगी चौदह रुपए निन्यानवे, और वीकली जो कॉस्ट आएगा वो आएगा आपका इकतालीस हजार रुपए। अब आप डरिए मत, इकतालीस हजार रुपए ये आपका एस्टिमेटेड है, हम इसको अपने अनुसार चेंज भी कर लेंगे। इसके अलावा दोस्तों जब भी आप कैंपेन्स बनाते हो तो साइट लिंक और कॉल आउट जो भी है वो भी इंपॉर्टेंट है। आप साइट लिंक और कॉल आउट्स क्या होते हैं उसके लिए मैंने पूरा कोर्स बना रखा है, आप जाके परचेज कर सकते हो। अब मैं क्या करता हूं, डन बटन पे क्लिक कर सकता हूं और डन बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करूंगा मेरा कैंपेन बन गया। नेक्स्ट बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूं और यहां पे देखिए हमारा बजट ऑप्शन आ रहा है। बजट ऑप्शन हम अपने अनुसार डिसाइड करेंगे हमें कितना पैसा स्पेंड करना है। तो जैसे मान लो मैं यहाँ पे, आ, कस्टम चूज करूंगा और यहाँ पे मैं डेली सात सौ पचास रुपए चूज कर लेता हूं। अब सात सौ पचास रुपए में देखिए यहाँ पे हमारे पास आएंगे वीकली कन्वर्जन नौ सौ बयासी, एवरेज जो कॉस्ट आएगा पांच रुपए पैंतीस पैसे और वीकली जो आपके पास कॉस्ट आएगा वो आएगा पांच हजार दो सौ रुपए। तो आपका एस्टिमेटेड देखिए बजट के अनुसार चेंज होता है। अब आपके पास नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है दोबारा से और नेक्स्ट बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करोगे आपका कैंपेन जो है वो पब्लिश करने के लिए रेडी हो जाएगा। ये देखिए आपका कैंपलिस, कैंपेन रेडी है पब्लिश करने के लिए, तो मैं यहाँ पे सिंपली पब्लिश कर देता हूं। और जैसे दोस्तों आप पब्लिश करोगे आपका कैंपेन पब्लिश हो गया है, यहाँ पे रिव्यू में आ चुका है, एक से दो दिन के अंदर आपका कैंपेन चलने लग जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पे बिलिंग ऑप्शन में जाना है, पेमेंट ऐड करना है और जैसे पेमेंट ऐड करोगे अगले एक से दो घंटे में आपका अकाउंट और सॉरी आपका कैंपेन चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप Google Ads को स्टेप बाय स्टेप यूज करना स्टार्ट करो, धीरे-धीरे आप इसको सीख लोगे और एक दिन ये आपको रेवेन्यू जनरेट करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा।
अब मैं आपके लिए एक और नेक्स्ट तरीका बताना चाहता हूं और ये हमारा नंबर फाइव वाला है जिसको आप सभी यूज करके पैसे कमा सकते हो, वो भी घर पे बैठे बैठे रोजाना दो तीन हजार। देखिए आपको क्या करना है दोस्तों, Google Ads एक ऐसा एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है जहां जिसके बारे में आपको कई सारे फ्रीलांसिंग जॉब्स मिल जाते हैं। तो आपको क्या करना है, यहां पे आपको टाइप करना है दोस्तों गूगल पे फ्रीलांसर और सिंपली सर्च बटन पे क्लिक करना है। फ्रीलांसर डॉट इन आ गया आपके सामने, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। अब फ्रीलांसर डॉट इन के बारे में आप जानते होंगे, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट या जॉब्स मिल जाती है। अगर आप Google Ads सीख चुके हो और आप उसको बारे में थोड़ी बहुत जानकारी रखते हो तो आप यहां पे वर्क ढूंढ लो। जैसे मान लो यहां पे मैं ब्राउज जॉब्स के ऊपर क्लिक करता हूं और जैसे ब्राउज जॉब्स के ऊपर क्लिक करोगे, यहां पे देखिए सर्च में जाना है और आपको ads google टाइप करके सिंपली सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, यहां पे आपके सामने नीचे Google Ads के जितने भी प्रोजेक्ट हैं या फिर दोस्तों आपके पास वर्क हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। तो जैसे मान लो यहाँ पे digital marketing for lead generation, देखिए ये भी Google Ads का एक लीड जनरेशन कैंपेन के रिक्वायरमेंट है इनको, और ये आपको सत्रह हजार रुपए के समथिंग पे करेंगे इसके लिए। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे नीचे आपके पास ऑप्शन आएगा social media ads for traffic, तो ये भी Google Ads के रिक्वायरमेंट है इनको। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे Google Ads, देखिए ये वाला भी एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर seeking a full services advertisement agency, social media, Google ads and video content creation, और इसके लिए आपको कम से कम एक लाख रुपए का पे आउट भी कर रहे हैं। इसी प्रकार से यहां पे देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने Google Ads से रिलेटेड और भी कई सारे प्रोजेक्ट आएंगे, तो उनको आप देख सकते हो एंड आप यहां पे फ्रीलांसर डॉट इन का इस्तेमाल करके बिडिंग लगाना स्टार्ट करो। आपको धीरे-धीरे प्रोजेक्ट मिलेंगे, मेहनत करोगे तो, और धीरे-धीरे आपको एक्सपीरियंस आएगा, प्रोजेक्ट मिलेंगे तो आप पैसे कमा सकते हो Google Ads का इस्तेमाल करके। इसके अलावा एक और अच्छा तरीका है और वो यह है दोस्तों, अगर आपको Google Ads के बारे में पता है, इसको आप मैनेज करना जानते हो, तो आप फर्स्ट ट्राई करो अपनी सिटी में, आपके आसपास की सिटी में जो भी बिजनेस है आप उनको प्रमोट कर सकते हो, उनको एक प्रपोजल दे सकते हो, और वो अगर आपके साथ एग्री होते हैं काम करने के लिए तो फिर आप यहां से पैसे कमा सकते हो घर पे बैठे बैठे।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपने पूरा देखा होगा और आपने सीखा होगा और समझा होगा कि Google Ads से अगर आप पैसे कमाना चाहते हैं तो Google Ads का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। मैंने दोस्तों आपको Google Ads step by step सीखा है चार स्टेप्स के अंदर, और Google Ads से पैसे कमाने के मैंने से आपको पांच तरीके भी बताए हैं जिनका इस्तेमाल आप या तो अपने लिए कर सकते हैं या फिर अपने क्लाइंट्स के लिए भी कर सकते हैं। और इन पांचों तरीकों का इस्तेमाल करके आप Google Ads से हर महीने रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं।
अगर दोस्तों आपने पूरा वीडियो देखा है, अभी भी आपको Google Ads से रिलेटेड या पैसे कमाने से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है या कोई कमेंट करके पूछना है आपको कुछ, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जाना और अपना कमेंट टाइप करना, हम और हमारी टीम आपको रिप्लाई देने की जरूर कोशिश करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, आप घर पे बैठे बैठे फ्री में digital marketing, affiliate marketing, drop shipping, reselling और बहुत सारा ज्ञान फ्री में लेना चाहते हैं, तो चैनल को मिस मत करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बटन को प्रेस करना और ये वाला वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ शेयर करना एंड मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करना। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।